MTU यानी कि maximum transmission unit, ये networking में क्या होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ये, बहुत बेसिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप देखिएगा कि एक ट्रक है और वो केवल इतनी जगह है उसके पास क्रॉस करने के लिए, और अगर वो इससे ज्यादा साइज है इस ट्रक का या फिर ओवरलोडेड है तो फिर इस तरीके का अंजाम होगा। हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि एक पैकेट है, उसको नेटवर्क में हर जगह घूमना है और घूमते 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 उसको कहां पहुंच जाना है, सोर्स से डेस्टिनेशन पे। सोर्स से डेस्टिनेशन पे कोई भी रास्ता आ सकता है, कोई भी इस तरीके का आपका ब्लॉकेज आ सकता है। ब्लॉकेज इन द सेंस कि ये साइज लिमिटेड हो सकता है। तो ये साइज जो लिमिटेड है, इसका जो मिनिमम होगा, वो जो मिनिमम है वो कितना है, यानी कि एक MTU या maximum transmission unit आपने भेजा एक पैकेट जिसका MTU है 1500, यहां तक वो गया, लेकिन यहां से यहां तक जो नेटवर्क का ये कहें कि निर्धारित साइज है या जो साइज का पैकेट जा सकता है वो 1200 है। तो 1500 तो जाएगा नहीं क्योंकि 300 एक्स्ट्रा हो गया है ना, तो ये वापस इसको भेज देगा। फिर ये जो पैकेट है ये 1200 का बनेगा, इसको हम fragmentation कहते हैं, अभी मैं बताऊंगा आपको। और फिर अगर ये 1200 से शुरुआत करता है तो ये हर जगह आराम से जाके यहां पर डेस्टिनेशन तो पहुंच जाएगा। तो maximum transmission unit या MTU networking में भी यूज होता है और ये शब्द ऑपरेटिंग सिस्टम में भी इस्तेमाल होता है, ध्यान रखिएगा। इसके पूरे मायने ये है कि एक पैकेट का लार्जेस्ट साइज, यानी कि जो मैंने आपको ट्रक दिखाया था, ऐसा कितना बड़ा आप इसको बना सकते हो ताकि ये पूरे नेटवर्क में जाके आपके डेस्टिनेशन तक पहुंच जाए। तो MTU जो होता है वो बाइट्स में लिखा जाता है। MTU जो है इसको डिसाइड बाइट्स में किया जाता है। लेकिन ये आप बोलेंगे फिर इसका साइज क्या है, यहां आप कह रहे हो 1500, फिर 1200, फिर कुछ और, फिर कुछ और, कैसे डिसाइड होगा? तो ये डिपेंड करता है कौन सी नेटवर्क टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं आप। अगर ये नेटवर्क यहां से यहां तक पूरा का पूरा आपका ईथरनेट का है तो 1500 बाइट का अगर आप MTU रखते हैं तो आराम से डेटा पहुंच जाएगा। अगर यही नेटवर्क आपका किसी और टेक्नोलॉजी, मान लीजिए वैन टेक्नोलॉजी पे चलता है, तो यही पैकेट साइज या ये क्या यही MTU आपका 9000 का हो जाएगा। ठीक है जी। तो अभी आपने जो ट्रक देखा था वो ट्रक तो उसका नुकसान हो गया, लेकिन हम इन पैकेट का नुकसान नहीं होने देना चाहते, तो हम क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे कि इस पैकेट को, जैसे अभी आपने देखा था कि यहां पर 1500 का साइज था और इस 1500 का साइज जो है वो जा नहीं सकता था क्योंकि 1200 का एक जगह पे लिमिटेशन था, एक जगह उसका निर्धारित साइज था। तो क्या करेंगे, इस 1500 को डिवाइड कर दीजिए साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ में, है ना। साढ़े सात सौ एक भेज दीजिए, फिर उसके बाद साढ़े सात सौ दूसरा भेज दीजिए, यानी कि इसके दो पैकेट बना के भेज दीजिए। इसी को हम fragmentation कहते हैं। तो फ्रैगमेंटेड पैकेट जो होते हैं, पैकेट स्विचिंग नेटवर्क की खासियत यही होती है कि इसको आप छोड़ दीजिए नेटवर्क पे, इसको छोड़ दीजिए नेटवर्क पे, ये कहीं जाते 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 जाते, ये कहीं दूसरा कहीं जाते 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 ये यहां पर पहुंच ही जाएगा और फाइनली इन दोनों पैकेट को मिलान कर दिया जाएगा, इसको मिला दिया जाएगा और इसको हम रीअसेंबली कहते हैं। एक और एग्जांपल इसका दूंगा या फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बताऊंगा कि ये जो maximum transmission unit है ये maximum segment size के साथ चलती है। अब आप देखिएगा ये ट्रांसपोर्ट लेयर है और यहां पर जो mss है maximum segment size वो 1460 है। इन दोनों को जुड़ के ये 20 बाइट क्या होता है, हेडर ट्रेलर है ना, तो 20 बाइट जुड़ जुड़ के आपका चार चार चौदह सौ अस्सी बना। फिर इसके बाद 1480 और 20 बाइट फिर नेटवर्क लेयर ने जोड़ा, क्योंकि हर बार हेडर और ट्रेलर तो जुड़ता ही है, तो ये 20 बाइट इसके साथ जुड़ गया। तो फाइनली जो पेलोड बना, यानी कि पेलोड जो है वो maximum transmission unit ये यही नहीं बनता है, इसका रिलेशन नेटवर्क लेयर से भी है, इसका रिलेशन आपका ट्रांसपोर्ट लेयर से भी है। अब आप देखेंगे कि जो MTU है वो maximum transmission unit है, यानी कि एक ऐसा पैकेट जो पूरे नेटवर्क में चला जाए और डेस्टिनेशन तक पहुंच जाए, चाहे आपका नेटवर्क का साइज छोटा हो या नेटवर्क का साइज बड़ा हो, है ना। तो MTU है ये हमेशा इस लेयर, जिसे हम लेयर थ्री कहते हैं, नेटवर्क लेयर, उसके रेफरेंस में इसके बारे में बात की जाती है। यानी कि जो पैकेट क्या यूज कर रहे हैं, जो internet protocol IP protocol use कर रहे हैं, वहां से बात शुरू होती है। तो MTU केवल एक पैकेट नहीं होता है या एक डेटा नहीं होता है, इसके साथ आपका हेडर भी जुड़ेगा और ये पेलोड भी जुड़ेगा। यानी कि mss तो पेलोड हो गया, पेलोड मतलब उस पैकेट में जो जितना कंटेंट डाल रहे हैं आप, उसको जोड़िए आप हेडर के साथ, और उन दोनों जब ये इसके साथ जुड़ जाएगा तब आपका MTU बनता है। यानी कि MTU is equal to payload यानी कि कंटेंट प्लस उसका हेडर, ध्यान रहेगा। तो जैसे मैंने आपको बताया इसमें आईपी हेडर भी होगा और टीसीपी हेडर भी होगा, क्योंकि ऊपर की दो लेयर भी तो काम कर रही है ना, इनको भी तो देखिए, ऊपर की लेयर भी तो काम कर रही है। और जो आपकी करीबन ये देखिए 20 बाइट आईपी हेडर जुड़ गया, 20 बाइट आपका टीसीपी हेडर जुड़ गया, और ये 40 बाइट इसके साथ जुड़ गया, तब आपका 1500 हो गया। और ये मैं ईथरनेट की बात कर रहा हूं। तो mss बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि MTU बगैर mss के नहीं समझ पाएंगे आप। Maximum segment size IP packet का जो पेलोड है, यानी कि जो कंटेंट पैकेट में डाला जा रहा है वो है। ओके, इसका मतलब यह है कि जो ट्रांसमिशन हो रहा है वो उस साइज का बनाया जाएगा कि वो MTU से एक्सीड ना करे। जो भी कंटेंट यहां से बन के आएगा ना, वो ऐसे बन के आएगा कि भाई ये 1500 से ज्यादा एक्सीड ना करे, अगर हम ईथरनेट अगर नेटवर्क के बारे में बात कर रहे हैं। तो mss निकालने का तरीका क्या है भाई, MTU से आप इनको माइनस कर दीजिए, आपका ये mss निकल आएगा।
एक छोटा सा एग्जांपल आपको देता हूं कि ये काम कैसे करेगा। जैसे आपका मान लीजिए एक इंटरनेट का ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल है, इसने बना बता दिया कि भाई जो maximum transmission unit है वो 750 बाइट का है, यानी कि ये मैक्सिमम प्रोटोकॉल डेटा है, यानी कि यूनिट साइज है जो आप सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक पहुंचा सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो दो केसेस बन सकते हैं। पहला केस तो ये होगा कि भाई आपके पास मान लीजिए 1600 बाइट है, तो इसको आप डिवाइड कर दीजिए, कितने में करेंगे, 750 है तो 750 750 100, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तीसरा आपका 100 बाइट बचता है। तो ये जो प्रोसेस है एक पैकेट को अलग-अलग भाग में डिवाइड करने का, इसी को हम कहते हैं फ्रैगमेंट्स या fragmentation. मान लीजिए इस 750 बाइट का जो आपने साइज डिसाइड किया या डिसाइड हुआ नेटवर्क के लिए, और वो आपको डेटा भेजना है केवल 600 बाइट का, तो आपको फ्रैगमेंटेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि 600 जो बाइट है वो लेस देन है आपके 750 बाइट से, जो कि हम maximum transmission unit की बात कर रहे हैं। तो आप आराम से इसको एक ही पैकेट में भेज सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, जब आप एक सिंगल पैकेट भेजते हैं तो इसमें लेटेंसी आती है, इसमें बहुत सारी जो तकलीफें हैं वो जुड़ जाती हैं, है ना। और यहां पर क्या तकलीफ जुड़ती है आपको, एक तो डिसेस इसको अब फ्रैगमेंट बनाना पड़ता है और इन तीनों को फिर डेस्टिनेशन पे जोड़ना पड़ता है। तो ये इस तरीके से MTU काम करता है। तो होपफुली MTU के बारे में थोड़ी जानकारी आपको मिल गई होगी। बहुत शुक्रिया।